नाउ हर एक मैच का लीग आपके साथ शेयर किया जाएगा, हर एक मैच का लीग Telegram पे, ठीक है। और ये इस मैच का, ये मैच जो होने वाला है ना, ये काफ़ी लंबा चलेगा। ये साउथ अफ्रीका का जो लीग है ये काफ़ी लंबा चलने वाला है। साउथ अफ्रीका का लीग है जो, ये तीस चालीस मैच इसमें होने वाला है। क्लियर कर दिया हमने, ठीक है। करोड़ रुपए प्राइस पुल रहेंगे, इस बात का ध्यान रखना, ठीक है। ये वाला जो है ये मैच अब लास्ट लास्ट है बीबीएल का, और इसमें भी आपको काफ़ी सारे मैचेस अभी होने वाले हैं। मतलब ऐसा नहीं है, लेकिन कुछ गिन के कुछ मतलब चालीस मैचेस होते हैं, तो ऐसे ही कुछ करीब का मैच है जिसमें से काफ़ी सारे मैचेस हो चुके हैं, तीस मैचेस शायद ऊपर ही हो गया होगा, तो कुछ ही बचे हैं इसमें, बाकी शुरुआत इसका है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे इंडिया और अफगानिस्तान का। ये तीन टी ट्वेंटी होने वाला है, इंडिया और अफगानिस्तान का तीन टी ट्वेंटी होने वाला है, जो ग्यारह तारीख से शुरुआत अपना होने वाला है। और तीन टी ट्वेंटी होगा अफगानिस्तान के साथ ही, एंड उसके बाद इंग्लैंड के साथ टेस्ट मैच है इंडिया में ही, ठीक है। समझ गए बात को, ये मैंने पहले ही बोला था, वो पच्चीस जनवरी से ऐसे कुछ अराउंड, ठीक है। उसके बाद आईपीएल स्टार्ट। ओके, सो यहाँ पे आज के वीडियो में आपके साथ हम शेयर करने वाले हैं टोटल प्लेइंग इलेवन। और इस मैच के लिए सबसे पहले आपको बता दें विराट कोहली अनअवेलेबल रहने वाले हैं, तो कौन सा प्लेयर खेलने वाले हैं तो आज आपको बताने वाले हैं। विराट कोहली के साथ साथ यहाँ पे अपने जो है रशीद खान इस मैच के लिए अनअवेलेबल होने वाले हैं। तो आज आपको बताने वाले हैं सारी चीज़ें कि आपको कौन कौन से प्लेयर चुनना चाहिए इस कंडीशन के लिए। और ये मैच जो होगा वो टोटल अपने कह सकते हो कि भाई पंजाब क्रिकेट एसोसिएशन में ये मैच होने वाले मोहाली में, ठीक है। और यहाँ का बंदा है अपना अर्शदीप सिंह। आज बेस्ट से बेस्ट करने की कोशिश करेंगे आपके लिए, लेकिन एक रिक्वेस्ट आपसे सबसे पहले, मानोगे मेरी बात को आप? देखिए हर मैच में आपके लिए बेस्ट से बेस्ट करते हैं। जैसे कि यहाँ पे आप देखोगे तो भाई का सत्ताईस सौ स्कोर आया था आज की मैच में। देखिए कल जो बीबीएल का मैच था, आज ही बीबीएल का मैच था, आप जब भी वीडियो देख रहे हो तो देखिए कितना अच्छा स्कोर आया है, समझ रहे हो। जीएल छूटा है थोड़े से के लिए, सिर्फ सीवीसी चेंज करना था, ठीक है, समझ गए। तो ये है अपना Telegram जिसपे ये नंबर है, इस नंबर से समझ आएगा। मेरे नाम से फेक चैनल है Telegram पे बहुत सारा, एक तो लिंक से आप लोग फॉलो कर सकते हो, लिंक से जो डिस्क्रिप्शन पे, और दूसरा आप लोग सर्च करके Telegram पे, लेकिन Telegram पे सर्च करोगे तो मेरे नाम से फेक चैनल आएगा। तो ये जो नंबर दिख रहा है ना आपको seven zero seven zero nine four seven six six three, ये मेरा रियल नंबर है। तो इससे आप लोग पहचान लेना कि ये मेरा रियल Telegram है। और यही नहीं, मेरे Telegram पे व्यूज़ अच्छे खासे आते हैं, मतलब आपको आठ सौ, हज़ार, दो हज़ार ऐसे व्यूज़ आते हैं, और चौबीस सौ ही है, इस बात का ध्यान रखना है, समझ गए आप लोग। ओके, तो अब हो गया अपना जो काम था, क्योंकि टॉस के बाद सारा रिपोर्ट उधर शेयर होता है, हर एक वेदर कंडीशन, ये वो हर चीज़। इस पे प्राइस पूल पे आपने नज़र दौड़ाया, प्राइस पूल आप देखोगे तो यहाँ पे मैं भी खुद ज्वाइन करने वाला हूँ बहुत सारा। ये 49 पे ज्वाइन होता है, मैं खुद ज्वाइन करने वाला हूँ। यहाँ पे चार टीम बनाऊंगा और चार ज्वाइन करूंगा मैं, ठीक है, और आपके साथ भी शेयर करूंगा, क्योंकि प्राइस पूल इसका डेढ़ करोड़ रुपए का है।
विनिंग 63% है, मतलब विनिंग तो होने ही वाला है, ना का सवाल पैदा ही नहीं होता, ठीक है। ओके, तो अब हम बात करने वाले हैं इस, इसके बाद आईपीएल तो स्टार्ट होगा तो भाई मचाएंगे यार, जो नहीं नाचे उसको भी नचाएंगे, ठीक है। चलिए तो यहाँ पे आपके लिए हम शेयर करते हैं इंडिया का प्लेइंग इलेवन पहले, क्योंकि वो ज़रूरी है, ठीक है। आप लोग इस वीडियो को देखोगे और जीएल विन करने वाले हो, हारोगे तो बिल्कुल ही नहीं, क्योंकि मैं क्या करने वाला हूँ वीडियो के अंदर, आपको बेस्ट से बेस्ट करके देने वाला हूँ, तो इस बात का ध्यान रखना। पिच बैटिंग सपोर्ट है, अगर गारंटी दे के बोल रहा हूँ, अगर साउथ ये जो सॉरी साउथ अफ्रीका बोल रहा हूँ मैं, अगर अफगान अफगानिस्तान जो है ये अगर फर्स्ट बैटिंग करने वाली है ना, तो भाई अफगानिस्तान का पूरा विकेट गिरने वाला है। अगर इंडिया फर्स्ट बैटिंग करने वाला है तो यहाँ पे एवरेज स्कोर 170-80 लगने वाला है, क्लियर। एंड अगर 170-80 तो एकदम कॉमन है कि आपको यहाँ पे इंडिया का देखने को मिलेगा फर्स्ट बैटिंग कर रहा है तो, और विकेट ज़्यादा गिरेगा नहीं। तो क्या कहने का मतलब, इंडिया फर्स्ट बैटिंग कर रहा है तो उस कंडीशन में भी उधर के ज़्यादा बॉलर्स को रखना ही नहीं है, क्योंकि रशीद खान भी नहीं है, ठीक है। तो भाई इंडिया के बॉलर्स को ज़्यादा रखना है, ठीक है, समझ गए। तो चलिए मैंने आपको समझा दिया, पेसर्स को सपोर्ट है, यहाँ पे एवरेज स्कोर ठीक ठाक लगेगा। और वो अगर अफगानिस्तान बैटिंग कर रही है तो भाई जाहिर सी बात है एवरेज स्कोर उनसे 150 160 कल्पना कर सकते हो, ठीक है, ओके। और भाई थोड़ा गाइड पे हम लोग जाके गाइड भी कर लेते हैं, क्योंकि वो भी ज़रूरी है। देखिए इंडिया तो विन करती है यार, नो डाउट यार। और ये जो मैचेस हैं तो ये अफगानिस्तान इंडिया से नहीं जीतते यार, ये किसी और और, और लोगों से, ठीक है, समझ गए। और इंडिया भी विन करते हुए तो ये अपने अलग अलग टीम से, ठीक है, नॉट ये आपस में इनका फाइट है। हाँ, हेड टू हेड ऊपर में है, आप देख सकते हैं सारा इंडिया जीता हुआ है। सनी है, कोई बारिश का चांसेस है नहीं। स्पिनर्स और पेसर्स दोनों को सपोर्ट है भाई, लेकिन पेसर्स को ज़्यादा है, ठीक है। तो कौन सा प्लेयर काम आने वाला है, देखिए इंडिया की तरफ से ना संजू सैमसन खेलने का पूरा पूरा चांस है। और यहाँ पे रोहित शर्मा, यशस्वी जायसवाल, शुभमन गिल, रिंकू सिंह, तिलक वर्मा, ये ऐसे प्लेयर्स हैं। तो आप अगर काउंट करोगे तो एक प्लेयर ये खेल रहे हैं, दो प्लेयर, तीन प्लेयर, चार प्लेयर, पांच प्लेयर, छः प्लेयर, छः प्लेयर, एक सात प्लेयर, सात प्लेयर, एक आठ प्लेयर, नौ प्लेयर, दस प्लेयर और एक ग्यारह प्लेयर। तो इधर से भाई ये कुछ ऐसे प्लेयर्स हैं जो यहाँ पे खेलते हुए आपको नजर आ रहे हैं, ठीक है, बॉलर्स हैं इधर के। तो भाई ये चीज़ है, ठीक है, मतलब टोटल भी आप अगर काउंट भी करते हो तो एक इधर से हो गया अपना, और दो तीन चार पाँच छः, छः ही हुआ ना, एंड एक इधर से सात, अक्षर पटेल सात, आठ नौ दस ग्यारह। या तो रवि बिश्नोई अगर खेलते हैं तो आवेश खान को बैठा दिया जाएगा। क्लियर, डाउट खत्म। अब खेलेगा कौन कितने नंबर पे, देखिए रोहित शर्मा और यशस्वी जायसवाल बिल्कुल शुरुआत करते हुए दिखने वाले, ठीक है। और मैं बोलूंगा टी ट्वेंटी का दोनों ही किंग है, एकदम हिटमैन, ठीक है। एंड uh, इस कंडीशन के लिए दोनों साथ में उतरेंगे। थर्ड नंबर पे तिलक वर्मा उतरते हुए दिख जाएंगे, एंड फोर्थ नंबर पे आपको यहाँ पे शुभमन गिल, एंड फिफ्थ नंबर पे यहाँ पे uh, संजू सैमसन एंड सिक्स नंबर पे रिंकू सिंह। मतलब ऐसे ही कुछ है जो आप यहाँ पे देख पा रहे हो, ठीक है। समझ गए बात को ना कि यहाँ पे फर्स्ट दोनों ओपनिंग करते हुए आपको दिखेंगे, और थर्ड बोल सकते हो कि तिलक वर्मा, और फोर्थ यहाँ पे शुभमन गिल, एंड चार दिख गया ना आपको, और पांचवा प्लेयर कौन, ये संजू सैमसन, और छठवां कौन, रिंकू सिंह, ठीक है। और उसके साथ साथ यहाँ पे अक्षर पटेल, देन यहाँ पे आपको अर्शदीप सिंह, ऐसे कुछ प्लेयर्स हैं जो यहाँ पे खेलते हुए आपको दिखने वाले हैं, ठीक है। ओके, तो ये रहा अपना प्लेइंग इलेवन जो आपको हमने दिखा दिया। अफगानिस्तान की तरफ से थोड़ा बात कर लेते हैं। वैसे पलड़ा तो पूरा इंडिया का भारी है, जाहिर सी बात है, मेरे को बोलने की जरूरत तो दोस्तों है नहीं। ऐसे कौन सी टीम जीतेगी जरूर से बताना, और आपका फेवरेट प्लेयर कौन सा है इंडिया का जरूर से बताना। इस टोटल टीम्स में से कौन सा आपका फेवरेट प्लेयर है जरूर से मेरे को बताना, इंडिया से और अफगानिस्तान से। ओके, सो नाउ यहाँ पे इनकी अगर मैं बैटिंग लाइन की बात करूँ तो बैटिंग लाइन ठीक ठाक दिखता है। गुरबेज बढ़िया प्लेयर है नो डाउट, एंड आपके लिए एक बढ़िया पिक हो सकता है, ठीक है। एंड एच एच जो है इधर से जजाई जो है ये खेलने वाला है, ओपनिंग करते हुए उतरेगा, एंड ये और गुरबेज, ठीक है, उतरेगा, ओपनिंग करते हुए दिखेगा। तो ये पॉइंट्स बनाने वाले हैं। और मैं इसके इसका जो भी फाइनल टीम होगा ना वो मैं Telegram पे शेयर कर दूंगा, तो बिल्कुल Telegram ज्वाइन कर लेना भाई लोग, बिल्कुल ज्वाइन कर लेना। लिंक से कर सकते हो और सर्च करके कर सकते हो। मेरे नाम से फेक चैनल है, पहले बता रहा हूँ आपको, ठीक है। तो मेरे नंबर ऊपर पिन होगा, मेरा वॉइस भी है, मेरा वॉइस भी उधर डाला हुआ होता है, तो आपको उससे भी पहचान आ जाता है कि वो अपना ही चैनल है, किसी और का नहीं, ठीक है। ओके, सो आई जर्डन है, थर्ड पे उतरेगा, एंड फोर्थ पे उतरने वाला बंदा जो बताया तो ऐसे ही कुछ अगर दोनों में से कोई एक खेलता है तो जरूर उतरेगा कोई एक, ठीक है। नहीं फोर्थ पे सॉरी ये खेलेगा उमरजी खेलेगा, फोर्थ नंबर पे उमरजी खेलेगा, ऐसे ही उम्मीद है, नहीं तो थर्ड नंबर पे भी खेल सकता है, लेकिन फोर्थ पे ही ये उतरेगा उमरजी, क्योंकि ये बॉलिंग भी कराने वाला है, ठीक है। एंड उसके बाद ये उतर जाएगा, और उसके बाद यहाँ पे Mohammad Nabi and most probably यहाँ पे नवीनुल हक एंड मुजीबुर रहमान एंड नूर अहमद फारूकी। तो यही कुछ प्लेयर्स है जो यहाँ पे खेलते हुए आपको दिखने वाले हैं। बाकी बॉलर्स की बात करें कि ऐसे भी बात कर लेते हैं कि कौन कौन सा मान लो कोई और चेंजेस होता है तो कौन कौन सा बॉलर आपके लिए अच्छा रहेगा। देखो किसी कंडीशन के लिए मुजीबुर रहमान अच्छा प्लेयर आपके लिए साबित हो सकता है। अब इसके ऊपर चलो पहले बात कर लेते हैं, टोटल ही प्लेयर्स का बात कर लेते हैं, एक ही टीम्स का क्या ही बात करना, प्लेइंग इलेवन तो ऐसे मैंने बता ही दिया आपको। ओके, सो देखिए विकेट कीपर सेक्शन से आपके लिए गुरबेज खेलता है तो आप लोग ट्राई कर सकते हो। कब, जब ये लोग फर्स्ट बैटिंग कर रहे हैं तो भाई इनको इग्नोर कर देना। ये फर्स्ट बैटिंग कर रहे हैं तो गुरबेज को इग्नोर कर सकते हो, बिल्कुल इग्नोर करके चल सकते हो, ठीक है, फर्स्ट बैटिंग कर रहे हैं तो, ठीक है। संजू सैमसन है, संजू सैमसन को आप लोग ट्राई कर सकते हो, आपके टीम के लिए एक बढ़िया पिक रह सकते हैं, तो आप लोग जरूर से संजू सैमसन को अपने टीम के अंदर जगह दे सकते हो। अगर रिंकू सिंह बाई चांस अगर इससे इनसे पहले खेल रहे हैं तो रिंकू सिंह को हम लोग ट्राई करेंगे, लेकिन मोस्ट प्रोबेबली इनके बाद ही रिंकू सिंह उतरने वाले हैं, ठीक है।
ओके सो नाउ अभी हम लोग तो इनको इंपॉर्टेंट है किसी भी सिचुएशन के लिए लेना, ठीक है। फर्स्ट में बैटिंग कर रहे हैं तो यस हम लोग कुछ प्लेयर्स को इग्नोर कर सकते हैं, लाइक शुभमन गिल को इग्नोर कर सकते हैं और उसकी जगह पे रिंकू सिंह को हम लोग बेशक ट्राई कर सकते हैं, उसमें कोई डाउट है ही नहीं, क्योंकि यहाँ पे वो इंपॉर्टेंट पिक बन जाते हैं। जितेश शर्मा खेलते हैं तो आप लोग ट्राई कर सकते हो, क्योंकि वैसे भी वो बाद में ही खेलते हैं इनके जैसा, मतलब संजू सैमसन के जैसे ही। एंड uh, ये तो खेलेगा नहीं, खेलता भी है तो आप लोग ट्राई कर सकते हो। ओके सो यहाँ पे हम लोग बात कर लेते हैं बैट बैटिंग सेक्शन से। रोहित शर्मा ओपनिंग करते उतरते हैं एंड सिलेक्शन भी बहुत हाई है एंड आपके ड्रीम टीम में ये बंदा होगा ही होगा, क्योंकि एकदम हिटमैन है, ठीक है। हिटमैन है तो जाहिर सी बात है टेस्ट मैच तो है नहीं, टेस्ट मैच में बहुत अच्छा करा था भाई ने, है ना। तो यस ये आप देख सकते हो विराट कोहली अनअवेलेबल है, अवेलेबल होते हैं तो आपको बता दिया जाएगा, वैसे चांसेस कम है। शुभमन गिल जो है, शुभमन गिल को आप लोग अपने टीम के अंदर पिक कर सकते हो, ना भी कर सकते हो। देखो ऐसा नहीं है कि टी ट्वेंटी में बढ़िया परफॉर्मेंस करते हुए दिखते हैं तो भाई आ, अपना होम ग्राउंड है तो एक बढ़िया सा चांसेस हो सकता है शुभमन गिल का सिलेक्शन हाई हो सकता है, ठीक है। ट्राई कर सकते हो कुछ केसेस में, लाइक फर्स्ट बैटिंग अगर इंडिया कर रही है तो मैं शुभमन गिल को इग्नोर कर भी सकता हूँ, नो डाउट। ओके अब बात कर लेते हैं यहाँ पे कुछ और प्लेयर्स की, जैसे कि रिंकू सिंह के। तो रिंकू सिंह को मैंने बोला कि अगर आ, किसी भी सिचुएशन में रिंकू सिंह को थोड़ा इग्नोर करना चाहूँगा और इस बंदे को मैं इग्नोर कर दूंगा क्योंकि फर्स्ट बैटिंग या कुछ भी सिचुएशन में मैं इग्नोर कर दूंगा। अगर चाहे तो कुछ कर सकता है, ट्राई कर सकते हो। यशस्वी जायसवाल को मैं अपनी टीम के अंदर जगह देने वाला हूँ क्योंकि ये बंदा आ, कुछ पॉइंट दे के ही जाता है, ऐसा नहीं होता कि कुछ पॉइंट नहीं देता। बढ़िया बंदा है, हिटमैन है ये भी। उसके बाद आर शाह खेलते हैं तो आप लोग ट्राई कर सकते हो, बढ़िया प्लेयर है और ट्राई कर सकते हो, बट रहने भी दे सकते हो, ठीक है, लेकिन ट्राई कर सकते हो भाई, बंदा तीन चार नंबर पे खेलता है, अच्छा खेल जाता है। आई जर्डन यहाँ पे थर्ड नंबर पे खेलने वाला है तो ट्राई आप लोग कर सकते हो आई जर्डन को, तब ओपनिंग करते हुए दिखता है। ओके तिलक वर्मा यहाँ पे थर्ड नंबर पे खेलने वाला है तो भाई तिलक वर्मा को ट्राई कर सकते हो एंड चाहो तो इग्नोर कर सकते हो। वैसे सिलेक्शन बहुत ही कम है, अगर खेलता है तो सिलेक्शन बढ़ जाएगा तो भाई खेलेगा ही। एंड यस तो यही कुछ होने वाला है, तिलक वर्मा थर्ड पे उतरेगा, सिलेक्शन कुछ कर सकता है तो कुछ बढ़िया कर भी सकता है, आउट होता है तो आउट भी होकर चला जाएगा, कोई दिक्कत नहीं इसमें, ठीक है। एंड कंडीशन के मुताबिक हम लोग देखेंगे किसको रखना है किसको नहीं रखना है। और राउंडर सेक्शन से बात करें तो मोहम्मद नाबी को आप लोग अपने टीम के अंदर जरूर से जगह देना, क्योंकि मैं तो जगह देने वाला हूँ पर्सनली, क्योंकि जग, क्यों इसलिए जगह देने वाला हूँ क्योंकि इनका विकेट गिरेगा और विकेट गिरेगा ना उस सिचुएशन के लिए भाई मोहम्मद नाबी आपके लिए बैटिंग से और बॉलिंग से दोनों पॉइंट देने वाला है। अक्षर पटेल को मैं ट्राई करने वाला हूँ मोस्ट प्रोबेबली, और मैं आपको पहले बताऊँ ओमरजी के बारे में मैं आपको बताऊंगा Telegram पे और टॉस वॉस सारा चीज़ Telegram पे ही। तो भाई ये इसमें सीन पता है क्या है, इसमें मज़ा ये है कि जो अपना इधर से उमरजी है ये टोटल इसके बारे में बताने वाले कि बॉलिंग करने वाला है कि नहीं करने वाला है, टोटल उसी पे मैं बताने Telegram पे बता दूंगा, पक्का गारंटी, ठीक है, कि बॉलिंग कराएगा कि नहीं कराएगा। सीबीसी के लिए बढ़िया चॉइस हो सकता है, ठीक है, सिलेक्शन भी आइए पता चल रहा होगा, ठीक है। बाकी मैं किस केसेस में इस, इसको इग्नोर भी कर सकता हूँ, चार नंबर पे खेलने वाला है तो मैं इसे इग्नोर भी कर सकता हूँ, मैं चाहूँ तो इसे ट्राई भी कर सकता हूँ। ओके तो मर्जी बढ़िया पिक है आपके सिलेक्शन के तौर पे रहना चाहिए। एंड uh, बाकी अगर कुछ खेलते हैं तो भाई ट्राई कर सकते हो, बट मैं तो पर्सनली सच बोलूँ तो सिचुएशन के अकॉर्डिंग देखूंगा कि ट्राई करना चाहिए नहीं, ठीक है। ओके, बॉलिंग सेक्शन से मैं मेरे लिए इंपॉर्टेंट जो है वो रशीद खान तो अनअवेलेबल है, खेलेंगे ही नहीं। कुलदीप यादव यहाँ पे अगर खेलते हैं तो मैं इनको ट्राई करके बेसिकली चल सकता हूँ। ओके, एंड अर्शदीप सिंह को मैं ज़रूर से अपने टीम के अंदर पिक रखूँगा, क्योंकि भाई पंजाब का बंदा है, बहुत उम्मीद है इससे, तो भाई ये कुछ कर सकता है इस मैच के लिए। नवीन उल हक को आप लोग ट्राई कर सकते हो, बढ़िया बॉलर है और कुछ बढ़िया कर सकता है, रिसेंट पे बहुत बढ़िया फॉर्म में है। एंड मुजीबुर रहमान भी है, फ्लॉप पे फ्लॉप देता था, मतलब जो अपना वो कुछ टी ट्वेंटीज़ में, बाकी ठीक है बंदा, ट्राई कर सकते हो। अभी फॉर्म तो थोड़ा बढ़िया आया है, बट खेलता है तो आप लोग ट्राई कर सकते हो मुजीबुर रहमान को, ठीक है। अगर अवेलेबल होता है तो मैं पर्सनली बोलूँ तो मैं नवीन उल हक की जगह पे मुजीबुर रहमान को ट्राई करके चल सकता हूँ। रवि बिश्नोई अगर खेलते हैं तो मैं अपने टीम के अंदर ज़रूर से जगह दूंगा रवि बिश्नोई को, क्योंकि ये एक ऐसा बॉलर है जो कि विकेट लेता है भाई, और इस बंदे को मैं नहीं छोड़ सकता। इंडिया का कोई भी बॉलर अभी जिस इस टीम में कोई भी बॉलर हो भाई, मैं सबको इग्नोर कर सकता हूँ, लेकिन इस बंदे को मैं इग्नोर नहीं कर सकता हूँ, चाहे कुछ भी हो जाए, खेलता है तो। उसके बाद मैं यहाँ पे बात कर लूँ कि वो अहमद का तो शायद नहीं खेलने वाले, खेलते हुए तो मैं इग्नोर करके चलने वाला हूँ। नूर अहमद यहाँ पे ट्राई कर सकते हो भाई, चाहो तो इग्नोर भी कर सकते हो। मुकेश कुमार खेलने वाले इस मैच के लिए, तो मुकेश कुमार को आप लोग चाहो तो ट्राई कर सकते हो, बाकी आपकी मर्जी है भाई। मुकेश कुमार भी बढ़िया अभी रिसेंट पे करते हुए आ रहे हैं, टेस्ट मैच में आपने देखा था फॉर्म में आ गए थे एंड uh, कुछ बढ़िया ही करते हुए दिखते हैं, एक विकेट दो विकेट तो लेते हुए दिखते ही हैं, तो ट्राई आप लोग कर सकते हो मुकेश कुमार को, और बंदा uh, बढ़िया है, कुछ विकेट लेके जाते हैं, ठीक है। आवेश खान खेलते हैं, आवेश खान को आप लोग ट्राई कर सकते हो, फारूकी को ट्राई कर सकते हो, फारूक को, ठीक है। बाकी आप लोग ट्राई देख लेना, ठीक है। बाकी सिचुएशन के अकॉर्डिंग यहाँ पे मेरे को इंडिया का ही बॉलर ज़्यादातर लेना है, और बाकी उधर से भी कुछ होता है तो भाई ज़रूर से हम लोग ट्राई करेंगे। ऐसा तो है नहीं कि बिल्कुल इंडिया के इंडिया मैच खेला है तो इंडिया ही सारा का सारा विकेट लेके जाए, ऐसा तो होता भी नहीं है। किसी सिचुएशन में क्या होता है कि उधर के भी कुछ बॉलर्स ऐसे होते हैं जो विकेट लेके चले जाते हैं, तो ये चीज़ है भाई। तो कुछ बॉलर्स ऐसे इंपॉर्टेंट हो जाते हैं जिसको अपने ट्राई करना पड़ता है, ठीक है। ओके, सो नाउ अभी मैं एक टीम बना देता हूँ। अगर इंडिया फर्स्ट बैटिंग कर रही है या फिर बॉलिंग कर रही है, उस सिचुएशन के अकॉर्डिंग दो टीम्स आपके सामने बना देता हूँ मैं। दोस्तों आपसे एक हाथ जोड़ के निवेदन है कि ये नंबर पब्लिक है, कोई भी का किसी का भी कॉल आता है तो उसको कॉल मत करना, वो बेचारा झूठ मूठ का डिस्टर्ब होगा, तो प्लीज़ आप लोग उसे कॉल मत करना, कोई भी बंदा हो, क्योंकि ये पब्लिक नंबर है और Telegram पे दिखाया हमने। ओके, सो अभी हम लोग बात कर लेते हैं यहाँ पे एक टीम की। इंडिया अगर सेकेंड बैटिंग कर रही है, इंडिया अगर सेकेंड बैटिंग कर रही है तो ये टीम आपके लिए रामबान होने वाला है। लाइक uh, मैं चुन लेता हूँ, अवेश खान खेलेंगे तो अवेश खान को मैं लेने वाला हूँ मुकेश कुमार की जगह पे। कुलदीप यादव को भी ट्राई कर सकते हो आप लोग, तो मैं अक्षर पटेल को लेने वाला हूँ एंड मोस्ट प्रोबेबली अक्षर पटेल को छोड़ भी सकता हूँ मैं, बट uh, आप लोग चुन भी सकते हो। And Rohit Sharma and Yashasvi Jaiswal and भाई संजू सैमसन, तो पांच बंदे हो गए भाई। और बॉलिंग सेक्शन से हम लोग कुलदीप यादव को भी चुन सकते हैं, किसी को एक चुनेंगे ऐसा नहीं है, अक्षर पटेल को रह नहीं सकते, लेकिन आ, किसको चुने, तिलक वर्मा या शुभमन गिल को। तो हम लोग सोच रहे हैं कि अभी फ़िलहाल के लिए मैं शुभमन गिल को ही सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। शुभमन गिल मेरे को सेफ लग रहा है। एंड uh, बाकी फर्स्ट सेकंड बैटिंग इंडिया कर रही है तो उस सिचुएशन के लिए बोल रहा हूँ मैं। ओके, तो छः प्लेयर्स हमने चुना है, मैं एक बॉलर को और इंडिया के बॉलर को, दो ही बॉलर लिया ना हमने, तो भाई दो से तो कुछ होने वाला है नहीं, तो भाई कुलदीप यादव को ले लूँ और अक्षर पटेल को ले लूँ, तो मैं सोच रहा हूँ मैं कुलदीप यादव को ही ले लेता हूँ, ठीक है। एंड अफगानिस्तान की तरफ से हम लोग कुछ प्लेयर्स को ले लेता हूँ, लाइक सबसे पहले मोहम्मद नाबी, उमर जी, एंड बैटिंग सेक्शन से नहीं लेकिन विकेट कीपिंग सेक्शन से गुरबेज को ट्राई कर सकते हैं, नहीं तो यस गुरबेज को ट्राई कर सकते हैं, और चाहे तो भाई आ, मैं जॉर्डन को भी ट्राई कर सकता हूँ, जॉर्डन भी बढ़िया फॉर्म में। तो गुरबेज नहीं तो जॉर्डन किसी एक को मैं लेके चलने वाला हूँ, फिलहाल के लिए मैं इसको सेलेक्ट कर लिया। एंड भाई इनके तरफ से एक बॉलर मैं ले लेता हूँ, लाइक नवीन उल हक, और नवीन उल हक को ही मैंने ले लिया है। बाकी कुछ और भी चेंजेस होगा तो मैं कर सकता हूँ, ऐसा ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। बाकी कुछ इस तरह से कुछ दिखता हुआ इधर अपना आ रहा है। एंड uh, ये मेरे को टीम अच्छा लगा, आप लोग भी ट्राई कर सकते हो एंड कुछ बढ़िया ये कर सकते हैं आपकी टीम आपके लिए। सीवीसी के लिए बढ़िया चॉइस रह सकते हैं। यशस्वी जायसवाल अगर खेल लेते हैं तो सीवीसी के लिए बढ़िया चॉइस रह सकते हैं, uh, लेकिन रिस्की है थोड़ा सा। एंड मोस्ट प्रोबेबली मोहम्मद नाबी भी आपके लिए सीवीसी के लिए बढ़िया चॉइस रहेगा, सेफ रहेगा एंड ट्राई आप लोग कर सकते हो मोहम्मद नाबी को भी। एंड उमर जी को बताएंगे उस सिचुएशन के अकॉर्डिंग बॉलिंग करा रहे हैं नहीं करा रहे, उस सिचुएशन के अकॉर्डिंग। वैसे अगर करा रहे हैं तो भाई उमर जी भी आपके लिए सीवीसी के लिए बढ़िया चॉइस है। एंड अर्शदीप सिंह को आप लोग सी बी सी ट्राई कर सकते हो अपने टीम के अंदर, तो जगह दे सकते हो भाई, ठीक है। ओके, सो यही मेरे को सेफ पिक लगा भाई, आप लोग देख लेना। एंड इस सिचुएशन के लिए मैं थोड़ा रिस्क लेके यशस्वी जायसवाल एंड मोहम्मद नामी पे या फिर अर्शदीप सिंह को मैंने फेंक दिया है, टोटल अर्शदीप सिंह को, नॉट किसी और को, ठीक है। ओके, सो ये हमारा टीम बन चुके आ चुके हैं। और यहाँ पे मैं एक अफगानिस्तान के साइड से बनाता हूँ। अफगानिस्तान अगर सेकंड बैटिंग कर रही है उस सिचुएशन के लिए नवीन उल हक और मोहम्मद नाबी, उमर जी एंड I Jordan और गुरबेज, बाकी किसी को मैं इग्नोर करना चाहूँगा, उस प्लेयर को इग्नोर करूँगा मैं। एंड बाकी ये पांच प्लेयर्स रहेगा भाई। किसी भी सिचुएशन से इनका मेरे को बहुत ज़्यादा तो हार्ड दिख नहीं रहा है, जो भी इनका प्लेइंग स्टाइल है उसके मुताबिक। तो दो बॉलर्स नहीं तीन बॉलर्स तो हमने ले लिया है भाई। अगर कुछ चेंजेस करना होगा तो मैं करूँगा बाद में, ऐसा नहीं है कुछ। तो इंडिया की तरफ से मैं उस सिचुएशन के लिए अक्षर पटेल और संजू सैमसन को एंड रिंकू सिंह को ट्राई करूँगा। एंड then Rohit Sharma तो विराट यशस्वी जायसवाल किसी एक को ट्राई करना है तो मैं रोहित शर्मा की तरफ से जाना चाहूँगा। एंड बॉलर में कुलदीप यादव, रवि बिश्नोई करें, रवि बिश्नोई को लूँगा नहीं तो अर्शदीप सिंह, किसी किसी बॉलर को ले सकते हो, कोई भी बढ़िया बॉलर है, बट अर्शदीप सिंह को मैंने ले लिया है। और भाई बैटिंग सेक्शन से ऐसा नहीं कि बिल्कुल इतना ही गिर जाए, तो आप लोग यहाँ पे शुभमन गिल को ट्राई करके चल सकते हो। एंड शुभमन गिल आपके लिए कुछ बढ़िया पिक हो सकते हैं। मोस्ट प्रोबेबली आप चाहो तो किसी यस बॉलिंग सेक्शन कुछ काम नहीं करे, यानी कि भाई कुछ तो है यार, वरना आप बॉलिंग सेक्शन से भी किसी योग को ले सकते हो, और वो है रवि बिश्नोई। तो ये टोटल टीम निकल के आया है भाई, जो यहाँ पे कुछ ऐसा सिचुएशन होता है तो भाई ये टीम थोड़ा वर्क करने वाली है और आपके लिए कुछ बढ़िया कर सकती है। और इस सिचुएशन के लिए मैं तो पूरा पूरा भाई बोलूँ तो यार रोहित शर्मा पे ट्राई कर सकते हो, नहीं तो आई जर्डन पे उनके तरफ से जा सकते हो, जो अगर सेकंड बैटिंग करे तो आई जर्डन आपके लिए सी बी सी के लिए बढ़िया चॉइस हो सकता है। उमर जी भी आपके लिए सी बी सी के लिए बढ़िया चॉइस हो सकता है। And most probably Sanju Samson भी ट्राई कर सकते हो आप लोग, संजू सैमसन भी बढ़िया कुछ कर सकता है। अगर ऐसा लग रहा है कि यहाँ पे अफगानिस्तान अगर ऐसे एक टीम बना सकते हो, बनाने में लगा क्या है। ओके भाइयों प्लीज़ कॉल मत करना उन्हें, ठीक है, जो भी है परेशान मत करना प्लीज़, ठीक है। तो यही चीज़ है। और मैं इस सिचुएशन के लिए फ़िलहाल मैं आज रिटर्न को दे देता हूँ, हालांकि देना तो नहीं चाहिए मेरे को, बट मैं दे देता हूँ फिलहाल के लिए, ऐसा ही कर दे रहा हूँ मैं, करना नहीं चाहिए मेरे को, बट कर दिया मैंने। एंड uh, भाई उस सिचुएशन के लिए मैंने संजू सैमसन को एज ए वीसी दे दिया। मैं चेंजेस करूँगा, ऐसा नहीं कि बिल्कुल फिक्स है भाई, है ना, कोई फिक्स नहीं होता। एंड uh, वही चीज़ है फिलहाल के लिए। आप लोग बस वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। And thank you, thank you so much for watching this video.